नमस्कार, आप सभी का इस कथा चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, पाजेब कहानी के पहले भाग में आपने अभी तक सुना कि किस तरह गुम हो गई पाजेब के बारे में घर के छोटे बच्चे से पूछताछ हो रही है। क्या बच्चे ने पाजेब का सच बता दिया? जानने के लिए आइए सुने कहानी पाजेब का दूसरा भाग। कहा कि सुनते हो, जाओ पाजेब लेकर आओ, नहीं तो घर में तुम्हारा कोई काम नहीं है। इस तरह उठाया जाकर वह उठ गया और कमरे से बाहर निकल गया। निकलकर बरामदे के कोने में रूठा मुंह बनाकर खड़ा रह गया। मुझे बड़ा क्षोभ हो रहा था, यह लड़का सच बोलकर अब किस बात से घबरा रहा है? मैं कुछ समझ न सका। मैंने बाहर आकर धीरे से कहा, जाओ भाई, जाकर छुन्नू से कहते क्यों नहीं? पहले तो उसने कोई जवाब नहीं दिया और जवाब दिया तो बार बार कहने लगा कि छुन्नू के पास नहीं हुई तो वह कहाँ से देगा। मैंने कहा, जितने में उसने बेची होगी वह दाम दे देंगे, समझे ना, जाओ, तुम कहो तो। छुन्नू की माँ तो कह रही है कि उसका लड़का ऐसा काम नहीं कर सकता, उसने पाजेब नहीं देखी। जिस पर आशुतोष की माँ ने कहा कि नहीं, तुम्हारा छुन्नू झूठ बोलता है। क्यों रे आशुतोष, तैने दी थी ना? आशुतोष ने धीरे से कहा, हाँ दी थी। दूसरी ओर से छुन्नू बढ़कर आया और हाथ फटकार कर बोला, मुझे नहीं दी। क्यों रे, कब दी थी मुझे? आशुतोष ने जिद बांधकर कहा, दी तो थी, कह दो नहीं दी थी। नतीजा यह हुआ कि छुन्नू की माँ ने छुन्नू को खूब पीटा और खुद भी रोने लगी। कहती जाती, हाय रे, अब हम चोर हो गए, कुलच्छनी औलाद। बात दूर तक फैल चली। पड़ोस की स्त्रियों में हवा उड़ने लगी और श्रीमती ने घर लौटकर कहा कि छुन्नू और उसकी माँ दोनों एक जैसे हैं। मैंने कहा कि तुम तेजा तेजी क्यों कर डाली, ऐसी कोई बात सुलझती है भला? बोली, हाँ हाँ, मैं ही तेज बोलती हूँ, अब जाओ ना, तुम ही उनके पास से पाजेब निकाल कर लाते क्यों नहीं, तब जानू जब पाजेब निकलवा दो। मैंने कहा कि पाजेब से बढ़कर शांति है और अशांति से तो पाजेब मिल नहीं जाएगी। श्रीमती जी बुदबुदाती हुई नाराज होकर मेरे सामने से चली गई। थोड़ी देर बाद छुन्नू की माँ हमारे घर आई। श्रीमती जी उन्हें ले आई थी। अब उनके बीच गर्मी नहीं थी। उन्होंने मेरे सामने आकर कहा, छुन्नू तो पाजेब के लिए इनकार करता है, कितने की थी, मैं उसके दाम भर सकती हूँ। मैंने कहा, यह आप क्या कहती हैं, बच्चे तो बच्चे हैं, आपने छुन्नू से सहूलियत से पूछा भी? उन्होंने उसी समय छुन्नू को बुलाकर मेरे सामने कर दिया और कहा, क्यों रे, बता क्यों नहीं देता जो तैने पाजेब देखी हो? छुन्नू ने जोर से सिर हिलाकर इनकार किया और बताया कि पाजेब आशुतोष के हाथ में देखी थी और वह पतंग वाले को दे आया है। मैंने खूब देखी थी, चांदी की थी। तुम्हें ठीक मालूम है? हाँ, वह मुझसे कह रहा था कि तू भी चल, पतंग लाएंगे। पाजेब कितनी बड़ी थी बताओ तो? छुन्नू ने उसका जो आकार बताया ठीक ही था।
मैंने उसकी माँ की तरफ देखकर कहा, देखिए ना, पहले यही कहता था कि मैंने पाजेब देखी तक नहीं और अब कहता है कि देखी है। उसकी माँ ने मेरे सामने ही छुन्नू को खींचकर धम धम पीटना शुरू कर दिया और कहा, क्यों रे, झूठ बोलता है, तेरी चमड़ी न उधेड़ी। मैंने बीच बचाव करके छुन्नू को बचाया। वह शहीद की भांति पिट रहा था, रोया बिल्कुल नहीं और एक कोने में खड़े आशुतोष को जाने किस भाव से देख रहा था। खैर, मैंने सबको छुट्टी दी, कहा, जाओ बेटा छुन्नू खेलो। उसकी माँ को कहा, आप उसे मारिएगा नहीं और पाजेब ऐसी भी कोई बड़ी चीज़ नहीं है। छुन्नू चला गया। तब उसकी माँ ने पूछा, आप उसे कसूरवार समझते हैं? मैंने कहा, मालूम तो होता है कि उसे कुछ पता है और वह इस मामले में शामिल भी है। इस पर छुन्नू की माँ ने पास बैठी हुई मेरी पत्नी से कहा, चलिए बहन जी, मैं आपको अपना सारा घर दिखाई देती हूँ, एक एक चीज़ देख लीजिए, पाजेब होगी तो जाएगी कहाँ? मैंने कहा, छोड़िए भी, बात को बढ़ाने से क्या फ़ायदा। सो ज्यों त्यों मैंने उन्हें दिलासा दिया, नहीं तो वह छुन्नू को पीट पीट हाल बेहाल कर डालने का प्रण उठा लिया था। कुलच्छनी, आज इसी धरती में तुम्हें नहीं गाड़ दिया तो मेरा नाम नहीं। खैर, जिस तिस भांति बखेड़े को टाला गया और इस झंझट में मैं दफ्तर भी समय पर नहीं जा सका। जाते वक्त श्रीमती जी से कह गया, देखो आशुतोष को धमकाना मत, प्यार से सारी बातें पूछना, धमकाने से बच्चे बिगड़ जाते हैं और हाथ भी कुछ नहीं आता, समझी? शाम को दफ्तर से लौटा तो श्रीमती से सूचना मिली कि आशुतोष ने सब बतला दिया है। ग्यारह आने पैसे में वह पाजेब पतंग वाले को दे दी गई है। पैसे उसने थोड़े थोड़े करके देने को कहे हैं। पाँच आने जो दिए वह छुन्नू के पास है और इस तरह से रत्ती रत्ती बात उसने बता दी है। कहने लगी, बड़े प्यार से पूछ पूछ कर सब उसके पेट से निकाला है, दो तीन घंटे में मगज़ मारती रही। हाय राम, बच्चे का भी क्या जी होता है। मैं सुनकर खुश हुआ। मैंने कहा, चलो अच्छा है, अब पाँच आने भेज कर पाजेब मंगवा लेंगे। लेकिन यह पतंग वाला भी कितना बदमाश है, बच्चों के हाथ से ऐसी चीज़ें लेता है, उसे पुलिस में दे देना चाहिए, उचक्का कहीं का। फिर मैंने कहा, आशुतोष है कहाँ? उन्होंने बताया कि बाहर ही कहीं खेल खाल रहा होगा। मैंने कहा, बंसी जाकर उसे बुला लाओ। बंसी गया और उसने कहा कि आते हैं। क्या कर रहा है? छुन्नू के साथ गिल्ली डंडा खेल रहा है। थोड़ी देर में आशुतोष आया। मैंने उसे गोद में लेकर प्यार किया। आते आते उसका चेहरा उदास हो गया। गोद में लेने पर भी कोई विशेष प्रसन्न मालूम नहीं हुआ। उसकी माँ ने खुश होकर कहा कि आशुतोष ने सब बातें अपने आप पूरी पूरी बता दी हैं, हमारा आशुतोष बड़ा सच्चा लड़का है। आशुतोष मेरी गोद में टिका रहा, लेकिन अपनी बड़ाई सुनकर भी उसको उसको कुछ हर्ष नहीं हुआ, ऐसा प्रतीत हुआ। मैंने कहा, आओ चलें, अब क्या बात है? क्यों हजरत, तुमको पाँच ही आने मिले हैं ना, हमसे पाँच आने मांग लेते तो क्या हम ना देते? सुनो, अब से ऐसा मत करना बेटा।
कमरे में जाकर मैंने उससे फिर पूछताछ की, क्यों बेटा, पतंग वाले ने अब तुम्हें पाँच आने दिए दिए ना? हाँ। और वह छुन्नू के पास है? हाँ। अभी तो उसके पास होंगे ना? नहीं। खर्च कर दिए? नहीं। नहीं खर्च किए? हाँ। खर्च किए कि नहीं खर्च किए? ऐसा प्रश्न करने पर वह मेरी ओर देखता रहा, पर उत्तर नहीं दिया। अच्छा बताओ, खर्च कर दिए कि अभी है? जवाब में उसने एक बार हाँ कहा तो दूसरी बार नहीं कहा। मैंने कहा कि यह क्यों नहीं कहते कि तुम्हें नहीं मालूम है? हाँ। बेटा मालूम है ना? हाँ। पतंग वाले से पैसे छुन्नू ने लिए हैं ना? हाँ। तुमने क्यों नहीं लिए? चुप। इकन्या कितनी थी बोलो? दो। बाकी पैसे थे? हाँ। दुवन्नी थी? हाँ। अब मुझे क्रोध आने लगा। डपट कर कहा, सच क्यों नहीं बोलते हो? सच बताओ, कितनी इकन्नियाँ थीं और कितना क्या था? वह गुमसुम खड़ा रहा, कुछ नहीं बोला। बोलते क्यों नहीं? वह नहीं बोला। सुनते हो? बोलो नहीं तो? अब आशुतोष डर गया, पर कुछ नहीं बोला। सुनते नहीं कि मैं क्या कह रहा हूँ? इस बार भी वह नहीं बोला तो मैंने कान पकड़कर उसके कान खींच लिए। वह बिना आँसू लाए गुमसुम खड़ा रहा। अब भी नहीं बोलोगे? वह डर के मारे पीला हो गया, लेकिन बोल नहीं सका। मैंने ज़ोर से बुलाया, बंसी, यहाँ आओ, इसको ले जाकर के कोठरी में बंद कर दो। बंसी नौकर उसे उठाकर ले गया और कोठरी में बंद कर दिया। दस मिनट बाद फिर उसे पास बुलवाया। उसका मुँह सूजा हुआ था। बिना कुछ बोले उसके होठ हिल रहे थे। कोठरी में बंद होकर भी वह रोया नहीं। मैंने कहा, क्यों? अब अकल आई? वह सुनता हुआ गुमसुम खड़ा रहा। अच्छा, पतंग वाला कौन सा है? वो दाईं तरफ़ के चौराहे वाला? उसने कुछ होठों में ही बड़बड़ाया, जिसे मैं समझ नहीं सका। वो चौराहे वाला, बोलो। हाँ। देखो, अपने चाचा के साथ चले जाओ और बता देना कि कौन सा है, फिर उसे वह स्वयं भुगत लेंगे। समझते हो ना? यह कहकर मैंने अपने भाई को बुलवाया। सब बात समझाकर कहा, देखो, पाँच आने के पैसे ले जाओ, पहले तुम दूर रहना, आशुतोष पैसे ले जाकर उसे देगा, अपनी पाजेब मांगेगा। अव्वल तो वह पाजेब लौटा ही देगा, नहीं तो उसे डांटना और कहना कि तुझे पुलिस के सुपुर्द कर दूँगा, बच्चों से माल ठगता है, समझे? नरमी की कोई ज़रूरत नहीं है। और आशुतोष, जाओ बेटा, चाचा के साथ जाओ। वह अपनी जगह पर खड़ा था, सुनकर टस से मस नहीं हुआ। नहीं जाओगे? उसने सिर हिलाया, नहीं जाऊँगा।
फिर तब उसे समझाकर कहा, भैया घर की चीज़ है, दाम लगे हैं, भला पाँच आने में रुपयों का माल किसी के हाथ खो दोगे? जाओ, चाचा के संग जाओ, तुम्हें कुछ नहीं कहना होगा। हाँ पैसे दे देना और अपनी चीज़ वापस ले आना। दे तो दे, नहीं दे तो नहीं दे, तुम्हारा इससे कोई सरोकार नहीं है। सच है ना बेटा? अब जाओ। पर वह जाने को तैयार ही नहीं दिखा। मुझे लड़के की गुस्ताखी पर बड़ा बुरा मालूम हुआ। बोला, इसमें बात क्या है, इसमें मुश्किल कहाँ है? समझाकर बात कर रहा है तो समझता ही नहीं, सुनता ही नहीं। मैंने कहा, क्यों रे, क्यों नहीं जाएगा? उसने फिर सिर हिला दिया कि नहीं जाऊंगा। मैंने अपने छोटे भाई को बुलाया, कहा, इसे पकड़ कर ले जाओ। भाई ने उसे पकड़ा और आशुतोष अपने हाथ पैरों से उसका प्रतिकार करने लगा। वह जाना नहीं चाहता था। मैंने अपने ऊपर बहुत जब्र करके फिर आशुतोष को पुचकारा, जाओ भाई, डरो नहीं, अपनी चीज़ घर में आएगी, इतनी सी बात समझते नहीं हो। जाओ, इसे गोद में उठाकर ले जाओ और जो चीज़ मांगे बाजार में दिला देना, जाओ बेटा। पर उसका तो मुंह फूला हुआ था। जैसे तैसे बहुत समझाने पर भी प्रकाश के साथ चला। ऐसे चला जैसे पैर उठाना बहुत भारी है। आठ बरस का यह लड़का आया, देखो किसी से भी बात की कोई समझ नहीं है इसमें। मुझे जो गुस्सा आया कि क्या बतलाऊं, लेकिन फिर यह याद करके कि गुस्से से बच्चे संभलने की जगह बिगड़ते हैं, मैंने अपने आप को दबाया। खैर, वह गया तो मैंने चैन की सांस ली। लेकिन देखता क्या हूँ कि कुछ देर में भाई लौट आया है। मैंने पूछा, क्यों, क्या हुआ? उसने कहा, आशुतोष भाग आया। मैंने कहा, अब कहाँ है? रूठा खड़ा है, घर में नहीं आता। जाओ पकड़ कर ले आओ। वह पकड़ा हुआ आया। मैंने कहा, क्यों रे, शरारत से बाज नहीं आएगा? बोल, जाएगा कि नहीं? वह नहीं बोला तो मैंने कस कर उसको दो चांटे दिए। थप्पड़ लगते ही वह एकदम चीखा, पर फौरन चुप हो गया। वैसे ही मेरे सामने खड़ा रहा। मैंने उसे देखकर मारे गुस्से से कहा कि ले जाओ इसे मेरे सामने से, जाकर कोठरी में बंद कर दो, दुष्ट कहीं का। इस बार वह लगभग एक घंटे बंद रहा। मुझे ख्याल आया कि मैं ठीक नहीं कर रहा हूँ, पर जैसे कोई दूसरा रास्ता ही नहीं था। मार पीट कर मन को ठिकाना देने की आदत पड़ गई थी। खैर, मैंने इस बीच प्रकाश को कहा कि तुम दोनों पतंग वाले के पास जाओ, मालूम करना कि किसने पाजेब ली है, होशियारी से मालूम करना, मालूम होने पर सख्ती करना, मुरव्वत की कोई ज़रूरत नहीं। भाई गया और लौटने पर बताया कि उस पतंग वाले के पास पाजेब नहीं है। सुनकर मैं झल्ला आया कि तुमसे तो कुछ काम हो ही नहीं सकता, जरा सी बात नहीं हुई, तुमसे क्या उम्मीद रखी जाए। अब वह अपनी सफाई देने लगा। मैंने कहा, बस बस, अब तुम जाओ।
भाई मेरा बहुत लिहाज मानता था, चला गया। कोठरी खुलवाने पर आशुतोष को फर्श पर सोता पाया। उसके चेहरे पर अब भी आँसू नहीं थे। सच पूछो तो मुझे उस बालक पर करुणा हुई, लेकिन आदमी में एक ही साथ जाने क्या क्या विरोधी भाव उठते हैं। मैंने उसे जगाया, हड़बड़ा कर उठा। मैंने कहा, क्यों, क्या हाल है? थोड़ी देर तो वह समझा ही नहीं, फिर शायद पिछला सिलसिला याद आ गया। झट उसके चेहरे पर वही जिद, अकड़ और प्रतिरोध के भाव दिखाई देने लगे। मैंने कहा, या तो राजी राजी चले जाओ, नहीं तो इसी कोठरी में फिर से बंद कर देते हैं। उसके ऊपर इसका कोई प्रभाव पड़ा हो ऐसा लगा नहीं। खैर, उसे पकड़ कर लाया और समझाने लगा। मैंने निकाल कर उसे एक रुपया दिया और कहा, देख बेटा, इसे पतंग वाले को दे देना और पाजेब मांग लेना, कोई घबराने की बात नहीं, तुम समझदार लड़के हो। उसने कहा, जो पाजेब उसके पास नहीं हुई तो वो कहाँ से देगा? इसका क्या मतलब? तुमने कहा ना कि पाँच आने में पाजेब दी है, ना हो तो छुन्नू को भी साथ ले लेना, समझे? वह चुप हो गया। आखिर समझाने पर जाने को तैयार हुआ। मैंने प्रेम पूर्वक उसे भाई के साथ जाने को कहा। उसका मुंह भारी देखकर डांटने ही वाला था कि इतने में सामने से उसकी बुआ दिखाई दी। बुआ ने आशुतोष के सिर पर हाथ रखकर पूछा, कहाँ जा रहे हो? मैं तो तुम्हारे लिए फल और मिठाई लाई हूँ। आशुतोष का चेहरा रूठा ही रहा। उसने बुआ से कहा, मैंने बुआ से कहा कि उसे रोको मत, जाने दो। आशुतोष रुकना चाहता था, चलने में आनाकानी दिखाने लगा। बुआ ने पूछा, बात क्या है? मैंने कहा, कोई बात नहीं, बस जाने दो उसे। पर आशुतोष मचलने पर आ गया था। मैंने डांट कर भाई से कहा, इसे ले क्यों नहीं जाते यहाँ से? बुआ ने कहा, बात क्या है, क्या हुआ? मैंने कहा, बंसी तू भी साथ जा, बीच से लौटने ना पाए। सो मेरे आदेश पर दोनों आशुतोष को जबरदस्ती उठाकर मेरे सामने से ले गए। बुआ ने कहा, बात क्या है, क्यों उसे सता रहे हो? मैंने कहा, कुछ नहीं, बस यूं ही। फिर मैं उनके साथ इधर उधर की बातें ले बैठा। राजनीति राष्ट्र की ही नहीं होती, मोहल्ले में भी होती है और यह भार स्त्रियों पर टिकता है। कहाँ क्या हुआ, क्या होना चाहिए इत्यादि चर्चा स्त्रियों को लेकर रंग फैलाती है। तो इसी प्रकार कुछ बातें हुई। फिर छोटा सा बक्सा सरका कर बोली, इनमें वह कागज़ है जो तुमने मांगे थे, और ये, यह कहकर उन्होंने अपनी बास्केट की जेब में हाथ डालकर पाजेब निकालकर सामने रख दी। जैसे सामने बिच्छू हो, मैं डर गया और कहा, यह क्या? बोली, उस रोज भूल से एक पाजेब तो मेरे साथ ही चली गई थी। दोस्तों, कहानी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हाँ, इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। ये आपका अपना कथा चैनल है, नई नई कहानियों को लेकर।